मैं हूँ माधुरी एंड आज की वीडियो में शेयर करूँगी आपके साथ कुछ वैकेंसी की अपडेट्स। दो तीन बताने ही वाली हूँ, तो देखते हैं कौन कौन सी वैकेंसी के बारे में बताने वाली हूँ। फिलहाल यहाँ पर जो फर्स्ट वैकेंसी है वो है HCL की तरफ से हायरिंग है। अभी आज मॉर्निंग में ही किसी ने कहा था कि मैम HCL की अपडेट दे दीजिए, अगर HCL की हायरिंग हो रही हो तो। तो लीजिए आपके लिए हायरिंग आ गई है। यहाँ पर हायरिंग हो रही है उन्नीस, बीस और इक्कीस के लिए, ठीक है। तो अगर आप दो हज़ार उन्नीस के हो, बीस के हो या फिर इक्कीस के हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। सॉफ्टवेयर इंजीनियर का यहाँ पर प्रोफाइल मिलने वाला है। कंपनी तो आपको पता है कि HCL है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन ये है कि आपको tenth, twelfth, diploma and graduation में सिक्सटी फाइव परसेंट से अगर कम है परसेंटेज तब तो नहीं अप्लाई कर पाओगे, लेकिन अगर सिक्सटी फाइव है या फिर उससे ज़्यादा है then आप यहाँ पर अप्लाई कर लोगे। बहुत बच्चे ये भी कहेंगे मैम राउंड अप करके सिक्सटी फाइव हो जा रहा है तो क्या हम कर सकते हैं, जैसे कि बहुत बच्चों का होगा सिक्सटी फोर पॉइंट एट, ठीक है। तो बहुत बच्चे ये भी कहेंगे कि मैम यहाँ सिक्सटी फोर पॉइंट एट अगर हम इसको राउंड अप करें तो ये सिक्सटी फाइव हो जाएगा, तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं? तो नहीं, ऐसा कंडीशन यहाँ पर नहीं है, आपका सिक्सटी फाइव ही होना चाहिए तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ आपकी क्वालिफिकेशन की, तो अगर आपने बी ई बी टेक किया तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर ब्रांच की बात करें तो इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, सी एस और I T वाले बच्चे यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि ओवरऑल मैकेनिकल और सिविल वाले यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। पासिंग ईयर तो मैंने बता ही दिया है, उन्नीस, बीस, इक्कीस वाले बच्चे यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पे आपको मिलेगी टू पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। वन ईयर आपको यही मिलता है two point seven five, but after one year आपकी जो सैलरी होती है वो इंक्रीज़ हो जाती है, तो आफ्टर वन ईयर आपका इंक्रीज़ हो जाएगा। लोकेशन की बात करूँ तो इंडिया में जहाँ भी भी HCL की कंपनी होगी आपको वहाँ लोकेशन मिल जाएगा, चूज़ करने को ही मिलेगा आपको। जब आपका एच आर राउंड होगा तो उस एच आर राउंड में पूछा जाता है कि आप कौन सी लोकेशन लेना चाहते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लोकेशन बता सकते हैं। तो जब आप एच आर राउंड देना चाहें तो प्लीज़ अपना चेक कर लीजिएगा कि एच HCL की कंपनी कहाँ कहाँ पे है, ताकि आप लोग उसके अकॉर्डिंग बता सकें कि हाँ मुझे ये कंपनी चाहिए, ठीक है, इस लोकेशन पे चाहिए, तो वो आप देख लेना। यहाँ पे एक चीज़ और है कि आपको थर्टी डेज़ के अंदर ही, मैक्सिमम थर्टी डेज दिया जा रहा है, तीस दिन के अंदर ही आपको ये कंपनी ज्वाइन करना होगा आफ्टर सिलेक्शन। सिलेक्शन होने के बाद आपको यहाँ पर ज्वाइन करना है। अप्लाई कैसे करना है तो इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। आपको क्या करना है, यहाँ पर डालना है अपना EMAIL ID, उसके बाद से टेंथ क्लास का आपका जो मार्कशीट है उसका नाम डालना है, टेंथ क्लास पे जो भी आपका नेम होगा। उसके बाद आपका जेंडर क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर, आपका परमानेंट एड्रेस, आपका करंट स्टेट कौन सा है एंड प्रीफर्ड लोकेशन और स्टेट आपको डालना है। फिर टेंथ क्लास का आपको बोर्ड डालना है, कौन सा बोर्ड हो या फिर इंस्टीट्यूट का नेम डालना है, पासिंग ईयर कौन सी है, उसमें आपके परसेंटेज कितने आए रहे। सिमिलरली आपको ट्वेल्थ का भी फिल करना है। अगर आपने डिप्लोमा किया है तो येस, नहीं किया तो आप नो कर दोगे। अगर आपने डिप्लोमा किया है, बहुत बच्चे होते हैं ट्वेल्थ में कम होने की वजह से डिप्लोमा करते हैं, तो बच्चे यहाँ डिप्लोमा के भी मार्क्स फिल कर देंगे, ठीक है, कॉलेज नेम डिटेल्स फिल कर देंगे। फिर अंडर ग्रेजुएशन में आपका कॉलेज का नाम क्या है तो वो फिल करना है।
अंडर ग्रेजुएशन में आपने किया क्या है, बीए किया या बीटेक किया, वो आपको फिल करना है। उसके बाद से अंडर ग्रेजुएशन में आपकी ब्रांच कौन कौन से थे वो आपको यहाँ से चूज़ करना है। फिर इसके बाद आपकी पासिंग ईयर क्या है वो चूज़ करना है। पासिंग ईयर चूज़ करने के बाद से आपको बताना है कि आपका उसमें जो कॉलेज था, कॉलेज में आपकी कितने परसेंटेज है। एक चीज़ को ध्यान रखना है, परसेंटेज आप सी जी पी में नहीं फिल करोगे, अगर सी जी पी में फिल करते हो तो आप रिजेक्ट हो जाओगे। टेंथ, ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन तीनों में आप परसेंटेज फिल करोगे, ठीक है। उसके बाद से आपका हायर एजुकेशन क्या है, हायर एजुकेशन अगर आपका बी बी टेक या फिर एम ई एम टेक है, जो भी है आप यहाँ चूज़ करोगे। उसके बाद आपको पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने किया तो आप फिल कर सकते हो, अदरवाइज उसे रहने दे सकते हो, ठीक है। उसके बाद से लास्ट आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है, तो ये फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपको विद इन अ वीक या फिर वन वीक के बाद आपको एग्ज़ाम के लिए लिंक आ जाएगा। एंड इसके जो आंसर होंगे, ये भी होता है कि इसको प्रिपेयर कैसे करें। तो इसके जो क्वेश्चन थे बहुत ईजी होते हैं, आपको आराम से मिल जाएंगे, नेट पे भी मिल जाते हैं आंसर। एंड क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी आप लोगों के संग शेयर किए हुए हैं, अगर आप चाहें तो उसे प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि इसके जो क्वेश्चन होते हैं ना टोटली रिपीटेड होते हैं। तो अगर आप प्रीवियस ईयर के सॉरी प्रीवियस मंथ के क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर लेते हो तो आप ये एग्ज़ाम ईजिली क्रैक कर जाओगे, ठीक है। HCL का एग्ज़ाम देने के बाद से आपका इंग्लिश कम्युनिकेशन टेस्ट होता है, उसके बाद से आपका टेक्निकल राउंड होगा और एचआर राउंड होगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस है जो कि HCL का है। नाउ अब बात कर लेते हैं दूसरी कंपनी की। नेक्स्ट जो हायरिंग है वो है IBM की तरफ से। तो IBM की तरफ से जो हायरिंग हो रही है वो 2020, 2021 एंड 2022 वाले बच्चों के लिए हायरिंग हो रही है। तो अगर आपने बी बी टेक किया है, एम ई एम टेक किया है, एम सी ए किया है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ आपके रोल की, तो यहाँ पे एसोसिएट इंजी-, एसोसिएट सिस्टम इंजीनियर का आपको रोल मिलने वाला है, ठीक है। किसी भी ब्रांच से हो, मैकेनिकल से हो, सिविल से हो, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स से, सी एस आई टी से, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। किसी ने कमेंट किया था कि मैम क्या मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं IBM में, तो हाँ मैकेनिकल वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि आप किसी भी ब्रांच से हो ना तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पर सैलरी आपको 4.5 LPA दी जा रही है, तो पैकेज भी अच्छी है। एंड अगर मैं बात करूँ इनके क्वेश्चंस की, तो इनका जो एग्ज़ाम होता है ना उसमें ओनली वन क्वेश्चन होते हैं एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए, कोडिंग क्वेश्चन होता है। अगर आप उस क्वेश्चन को क्लियर कर लेते हैं तो उसके बाद से आपका इंग्लिश राउंड होता है। इंग्लिश राउंड में कैमरा ऑन नहीं रहता है। आफ्टर इंग्लिश राउंड आपके इंटरव्यू होते हैं और इंटरव्यू के बाद से आपका ऑफर लेटर आपको मिल जाता है, ठीक है। तो इसकी प्रोसेस तो बहुत ईजी होती है, लेकिन हाँ बात आती है यहाँ पर इसकी कोडिंग क्वेश्चंस की, ठीक है। तो इस पर मैंने आपके संग बहुत सारे वीडियो शेयर किए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन शेयर किए हैं, टेलीग्राम पे भी शेयर किए हैं, आप जाके उन्हें चेकआउट कर सकते हैं, अप्लाई कर लीजिएगा। एंड प्रिपरेशन के लिए आप उन जो भी कोड हैं उन्हें एक बार प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिए, उससे आपको आइडिया मिल जाएगा हाँ किस टाइप के क्वेश्चन से आपको कैसे सॉल्व करने हैं, ताकि आप ये राउंड क्लियर कर सकें, ठीक है। इसकी भी लिंक मैं आपको प्रोवाइड करूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। यहाँ पे अप्लाई का बटन है, आपको सिंपल अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा जो कि है, यहाँ थोड़ा सा टाइम लेगा लोड होने में। लोड होने के बाद कुछ इस टाइप से आएगा, ठीक है। तो आपको सिंपल क्या करना है, आप इसे फिल कर सकते हो या फिर आप क्या कर सकते हो, no thanks continue to apply, यानी कि हमें इस पर नहीं जाना, आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो आप इस पर क्लिक करके आपको इस टाइप का इंटरफेस आएगा। थोड़ा सा टाइम लीजिएगा, लोड होने में टाइम लगता है तो थोड़ा देर वेट कर लीजिएगा आप लोग, उसके बाद से इसे अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है। मोबाइल में शायद खुल नहीं रहा है ये, आप लोग लैपटॉप में ट्राई करना, ये ओपन हो जाता है, ठीक है। मोबाइल में नहीं हो रहा है कोई ना, आप लोग लैपटॉप में ट्राई कीजिएगा, लैपटॉप में ऑन हो जाएगा। तो इसे भी अप्लाई कर लीजिएगा, इसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट कंपनी। नेक्स्ट जो कंपनी है वो Thinkitive की तरफ से है। तो यहाँ पे जो हायरिंग हो रही है, यहाँ पर बोला गया है कि अगर आपने बी ई बी टेक किया है, एम ई एम टेक किया है, बी सी ए किया है, बी सी एस किया है, एम सी ए किया है, एम सी एस किया है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। 2020, 2021 एंड 2022 के बैच से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर बात करूँ आपके रोल की, तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर डेवलपर आपको रोल मिलने वाला है एंड बैच तो मैंने बता ही दिया है। अप्लाई करने के लिए सिंपल आपको अप्लाई नाउ बटन पर क्लिक करना है। अप्लाई नाउ बटन पर जब आप क्लिक करोगे तो आप इस तरह से आ जाएगा, इस तरह का पेज। यहाँ पे आपको अपने पर्सनल डिटेल्स मांगे जाएंगे, आपको क्लिक करके नेक्स्ट करना, फोर स्टेप में ये फॉर्म फिल हो जाएगा, ठीक है। सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पर सैलरी आपको थ्री टू फोर के बीच में ही सैलरी मिलेगी। सैलरी डिपेंड करेगा आपके इंटरव्यू पे। देखिए जो सैलरी होगी आपको थ्री एल पी से फोर एल पी के बीच में ही मिलेगा। बात करूँ अगर ब्रांच के कौन कौन से ब्रांच के बच्चे अप्लाई कर सकते हो, तो अगर आप सी एस आई टी से हो, इलेक्ट्रॉनिक्स से हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अगर मैकेनिकल सिविल से हो तब आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। इसकी भी लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ उसे चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट कंपनी। नेक्स्ट जो हायरिंग है वो Zycus की तरफ से हायरिंग हो रही है, जहां पर रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन के लिए हायरिंग हो रही है, ठीक है। अगर आपने बी बी टेक किया है या फिर एम ई किया है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि सी एस आई टी से हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हो, यानी कि अगर आप मैकेनिकल सिविल से हो, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से हो तब आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर आप सी एस आई टी से हो तब आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं बात करूँ बैच की, तो अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी के हो, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के हो या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी टू के हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी डिटेल्स मैंने बता दी हैं एंड देख लेते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए सिंपल आप देख सकते हो यहाँ नीचे भी बटन दिया, ऊपर भी दिया, आपको सिंपल अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जब आप अप्लाई पे क्लिक करोगे ना तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। इसका ना अप्लाई करने का प्रोसेस बहुत ईजी है, लेकिन थोड़ी सी प्रॉब्लम भी है। प्रॉब्लम क्या है अभी मैं डिस्कस करती हूँ। सिंपल आपको यहाँ पर डिस्कस सेलेक्ट करना है अपना रिज्यूम, रिज्यूम अपलोड करना है। उसके उसके बाद से आपको first name, last name, email ID and phone number enter कर देने हैं एंड सबमिट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर कंडीशन क्या है ना कि अगर आपका रिज्यूम शॉर्ट लिस्ट नहीं होगा तो आपको एग्ज़ाम के लिए मेल नहीं आएगा। बहुत बच्चे कहते हैं कि मैम मैंने तो अप्लाई किया था बट मुझे अभी तक एग्ज़ाम लिंक नहीं आया। तो ये ऐसा होता है कि अगर आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट नहीं होता है तब आपको एग्ज़ाम लिंक नहीं आएंगे। इसीलिए पहले आप किसी भी कंपनी में अप्लाई करने से पहले आपको IT sector में जाना ये तो कंफर्म है, लेकिन IT sector के लिए आपको अपना रिज्यूम भी वैसा बनाना पड़ेगा ताकि आपका रिज्यूम शॉर्टलिस्ट हो सके और आपको मिल सके एग्ज़ाम लिंक, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से अपना रिज्यूम बना लीजिएगा और यहाँ पर भी अप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है। इसकी भी लिंक मैं आपको प्रोवाइड करूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ उसे चेकआउट कर लीजिएगा। एंड देख लेते हैं next company. Next and the last company है वो है Mountblue की तरफ से। और भी कंपनियां हैं बट अभी टाइम नहीं है मेरे पास, इसीलिए मैं इतनी कंपनी की अपडेट दे रही हूँ। बाकी कंपनी की जो अपडेट है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगी, जो कि मैं कल तक प्रोवाइड कर दूंगी आपको, ठीक है। तो फिर यहाँ पर जो Mountblue की तरफ से हायरिंग हो रही है, प्रोफाइल यहाँ पर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर का मिलने वाला है। सैलरी आपको फोर LPA मिलने वाली है। क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो अगर आपने बी बी टेक किया है, एम ई एम टेक किया है, एम सी ए किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ बैच की तो यहाँ पर कुछ बैच मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन हाँ अगर आप 2016 के हो, 17 के हो, 18 19 के हो, 20 21 के हो या फिर 22 के हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर तो ये कंफर्म है, 18 19 20 21 22 वाले तो कंफर्म है, लेकिन हाँ जो बच्चे टू थाउजेंड सिक्सटीन या सेवनटीन के, यानी जो बच्चे 2016 17 के, वो लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर देना, आप लोग को भी टेस्ट लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग भी इसे अप्लाई कर दीजिएगा अगर नहीं अप्लाई किया है तो, ठीक है। एंड बात करूँ अगर आपकी लोकेशन की, तो लोकेशन आपको कहाँ का मिलेगा, तो इंडिया में जहाँ पर भी Mountblue की कंपनी होगी आपको वहाँ की लोकेशन मिल जाएगी। अब बहुत बच्चे ये कमेंट करेंगे मैम आपको कैसे पता है कि 2016-17 के अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। बहुत बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो ऐसे क्वेश्चन उठा देते हैं। तो देखो यार मैं कंफर्म तो नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ अप्लाई करने में क्या जा रहा है, अगर आपको टेस्ट लिंक मिल गया तो अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है ना कि किस बैच के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आप 2016-17 के हो, 18 19 के हो, 20 के हो, 21 22 के हो, तो आप एक बार अप्लाई कर दीजिए ना। अप्लाई करने में कुछ जाएगा नहीं आपका, लेकिन हाँ अगर आप अप्लाई कर दोगे तो आपको टेस्ट लिंक जरूर मिल जाएगा। अगर मिलना हो तो मिलेगा, नहीं मिलेगा तो कोई बात नहीं, कुछ आपका जाने वाला नहीं है, लेकिन प्लीज़ अप्लाई ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको भी टेस्ट लिंक मिल सके और आप भी कहीं ना कहीं सिलेक्ट हो सके। बहुत बच्चे हैं जो 2016-17 के, 18 के हैं, 19 के हैं, जो अभी तक कहीं सिलेक्ट नहीं हुए हैं। तो इसलिए कह रही हूँ अगर आप 2016 17 18 के हो तो आप लोग प्लीज़ अप्लाई कर लीजिएगा, अगर टेस्ट लिंक मिल जाए तो अच्छी बात है। एंड बात करते हैं इसकी प्रिपरेशन की कि आप इसके लिए प्रिपरेशन कहाँ से करोगे। एंड अभी मैंने Thinkitive के बारे में भी बताया, Zycus के बारे में बताया, तो इनकी प्रिपरेशन कहाँ से करोगे आप, ये भी क्वेश्चन है आपका। तो यार इस पर मैंने क्वेश्चंस ना आप लोग के संग शेयर किए हैं। Mountblue Zycus का तो कंफर्म नहीं है, लेकिन हाँ Thinkitive के क्वेश्चंस आपके संग शेयर किए हुए हैं, ठीक है। अब बात करें Mountblue एंड Zycus की, तो Mountblue का मुझे लगता है कि मैंने शेयर किया होगा, लेकिन काफ़ी मंथ पहले किया था, रिसेंट में नहीं किया है। बट हाँ, अगर आपको टेस्ट लिंक मिल जाता है और आपको इसकी प्रिपरेशन करनी है, नहीं प्रिपरेशन है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको इसके लिए क्वेश्चंस फाइंड करके प्रोवाइड कर दूँगी। मिलेगा तो मैं ज़रूर प्रोवाइड कर दूँगी आपको, ठीक है। अगर आपको चाहिए होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। तो फिलहाल ये रहा सारी कंपनियों की डिटेल्स। आई विश कि आपको ये सभी चीज़ें अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड अपने सभी फ्रेंड्स के संग जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी अप्लाई कर सके, ठीक है। सभी की लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग उसे चेकआउट कर लीजिएगा। मिलूंगी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।